नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Aapki Baithak पर। तो आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं एक अलग और मज़ेदार चीज़। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं, हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं चौधरी चरण सिंह से जुड़े तीन मज़ेदार और रोचक किस्से। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि चौधरी चरण सिंह की जन्मतिथि 23 दिसंबर है और इस दिन किसान दिवस भी मनाया जाता है। चौधरी चरण सिंह अपने समय की काफी बड़ी शख्सियत माने जाते हैं। वे पूर्व मुख्यमंत्री, गृह मंत्री, वित्त मंत्री, उप प्रधानमंत्री और अंततः प्रधानमंत्री थे। लेकिन ये सब ओहदे उनके राजनीतिक पहचान पर हावी नहीं हो पाए और उनकी छवि हमेशा एक किसान नेता की ही बनी रही। वो एक किसान नेता के तौर पर ही देखे जाने लगे। वो जिंदगी भर उनकी जो पहचान है वो एक किसान नेता की पहचान से ही पहचाने जाने लगे। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं। और लोग तो ये भी कहते हैं कि अगर वे कुछ लंबे समय तक प्रधानमंत्री बने रहते तो वे किसानों का काफी भला कर सकते थे। तो चलिए खैर, अब इन सब बातों को छोड़कर हम अपने तीन मज़ेदार रोचक किस्सों की ओर बढ़ते हैं।
किस्सा नंबर एक, जब राजनारायण से मुकाबला किया।
चौधरी चरण सिंह को प्रधानमंत्री बनाने में सोशलिस्ट नेता राजनारायण की काफ़ी अहम भूमिका थी। उन्होंने काफ़ी बड़ा किरदार निभाया था। लोग अक्सर उन्हें चौधरी चरण सिंह का हनुमान कहकर संबोधित करते थे, लेकिन बाद के दिनों में दोनों में गहरे मतभेद हो गए और इतने गहरे मतभेद हुए कि राजनारायण उन्नीस सौ चौरासी का लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए चौधरी चरण सिंह की सीट यानी बागपत की सीट पर पहुंच गए। दोनों का नामांकन एक ही दिन था और संयोगवश नामांकन करने के लिए दोनों एक ही समय पर पहुंच गए। यह देख चौधरी चरण सिंह थोड़े चिंतित हुए। उन्हें लगा कि कहीं उनके समर्थक राजनारायण के साथ बदसलूकी ना कर दे। इसीलिए उन्होंने अपने समर्थकों से कहा कि हम स्थानीय हैं और इस हैसियत से राजनारायण जी हमारे मेहमान हुए। अब चूंकि वे मेहमान हैं, इसलिए हमारी भी जवाबदेही है कि हम लोग उन्हें पूरा सम्मान दें। इसलिए हम उन्हें पहले नामांकन दाखिल करने देंगे। जब उनका नामांकन हो जाएगा तब हम अपना पर्चा भरेंगे। यह कहकर चौधरी चरण सिंह ने मामले को संभाल लिया और दोनों का नामांकन शांतिपूर्वक हो गया।
लेकिन चौधरी चरण सिंह ने राजनारायण को काफ़ी बड़ी हार दी और राजनारायण को चौधरी चरण सिंह के हाथों काफ़ी बड़ी हार का सामना करना पड़ा। तो चलिए, ये था पहला मज़ेदार और दिलचस्प किस्सा। अब बढ़ते हैं हम अपने दूसरे किस्से की ओर।
किस्सा नंबर दो, जब देवीलाल से भिड़ गए।
चौधरी चरण सिंह और देवीलाल अपने समय के काफ़ी बड़े किसान नेता माने जाते थे। जहां चौधरी चरण सिंह पश्चिमी यूपी से आते थे, वहीं दूसरी ओर देवीलाल हरियाणा के रहने वाले थे। दोनों के संबंध काफ़ी अच्छे थे, काफ़ी मधुर थे, लेकिन बाद के दिनों में दोनों के बीच मनमुटाव हो गया। 1980 के लोकसभा चुनाव में देवीलाल सोनीपत से सांसद चुने गए, लेकिन 1982 की विधानसभा चुनाव में सक्रिय होने के लिए उन्होंने सांसदी छोड़ दी। राजनीतिक टिप्पणीकार कहते हैं कि देवीलाल ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे। उन्हें लगा कि वो हरियाणा के मुख्यमंत्री आराम से बन पाएंगे, इसीलिए उन्होंने लोकसभा की सीट भी छोड़ दी थी। लेकिन कांग्रेस के भजन लाल इस बीच में बाजी मार ले गए और भजन लाल हरियाणा के मुख्यमंत्री बन गए। इसके बाद चरण सिंह और देवीलाल के मतभेद उभरने लगे और देवीलाल ने लोकदल छोड़ दी। उन्नीस सौ तिरासी में खाली की गई सोनीपत की सीट पर उपचुनाव होने थे, जहां चौधरी चरण सिंह ने किताब सिंह मलिक को अपनी पार्टी का टिकट थमा दिया। दूसरी ओर ठहरे देवीलाल, अक्खड़ स्वभाव के, वो भी कहाँ किसी से पीछे रहने वाले थे। उन्होंने भी जनता पार्टी के टिकट से वो भी चुनाव में खड़े हो गए और अपनी चुनावी सभा में उन्होंने वोटरों से कहा कि मैं इस लाला चरण सिंह और चौधरी वाजपेयी को कुछ नहीं समझता, आप लोग इनके कैंडिडेट किताब सिंह मलिक की किताब फाड़ दो। खैर, लोगों ने चरण सिंह के कैंडिडेट किताब सिंह मलिक की किताब तो फाड़ दी, लेकिन दूसरी ओर देवीलाल भी चुनाव नहीं जीत पाए और पिछली बार की तरह इस बार भी कांग्रेसी बाजी मार ले गई। भले ही चौधरी चरण सिंह चुनाव हार गए हो, लेकिन उनकी पार्टी देवीलाल को हराने में सक्षम रही। तो इसके बाद उन दोनों के संबंध कभी भी मधुर नहीं हो पाए। तो ये था दूसरा रोचक किस्सा चौधरी चरण सिंह से जुड़ा हुआ। अब बढ़ते हैं हम अपने तीसरे मजेदार और आखिरी रोचक किस्से की ओर।
किस्सा नंबर तीन, क्रिकेट से नफरत।
चौधरी चरण सिंह क्रिकेट के खेल को नापसंद करते थे और क्रिकेट के प्रति अपनी नापसंदगी को वो सार्वजनिक तौर पर भी अक्सर जाहिर करते रहते थे। इस पर उन्होंने एक बार तो कह ही दिया था कि रेडियो पर क्रिकेट की रनिंग कमेंट्री को बंद करवा देना चाहिए, यह पाँच पाँच दिन तक लोगों को निठल्ला और बेकार बना देती है।
देश के लोगों की वर्किंग कैपेसिटी पर बहुत बुरा असर डालता है ये। लेकिन क्रिकेट के दीवाने इस देश में चौधरी चरण सिंह की इन बातों पर ध्यान देने की हिम्मत शायद ही कोई पार्टी कर पाती। सादगी पसंद व्यक्तित्व के धनी चौधरी चरण सिंह थे। तो ये थे चौधरी चरण सिंह से जुड़े तीन मज़ेदार और रोचक किस्से। उसके बाद चौधरी चरण सिंह उन उनतीस मई उन्नीस सौ सतासी को दिल्ली में उनका निधन हो गया। उसके बाद से उनके बेटे AjitSingh और उनके पोते जयंत चौधरी आरएलडी पार्टी यानी कि राष्ट्रीय लोकदल पार्टी से अपनी पारिवारिक राजनीति को आगे बढ़ाने लगे। लेकिन जैसा कि आप सब जानते हैं कि AjitSingh अब नहीं रहे हैं, उनका भी अभी हालिया में निधन हो गया है। तो अब राजनीतिक, पारिवारिक राजनीति को संभालने की सारी भागम दौड़ उनके पोते और AjitSingh के बेटे जयंत चौधरी पर आ चुकी है। तो ये थे चरण सिंह से जुड़े तीन मज़ेदार और रोचक किस्से। मुझे उम्मीद है कि आपको ये किस्से जानकर बड़ी हैरानी भी हुई होगी, खुशी भी हुई होगी और मज़ा भी आया होगा। तो अगर आप ऐसे ही और रोचक किस्से जानना चाहते हैं तो हमें ज़रूर बताएं और अपने चैनल यानी कि Aapki Baithak के साथ आप सब जुड़े रहे। So thank you everyone.